हेलो प्यारे बच्चों बच्चों आज की वीडियो में हम पढ़ेंगे कक्षा तीन की हिंदी की किताब रिमझिम का पाठ नौ, कब आऊँ। बच्चों आपने पाठ पढ़ा ही होगा, आज की वीडियो में हम इसके पाठ के Question Answer करते हैं। तो बच्चों वीडियो को शुरू करने से पहले आप हमारे चैनल को सब्सक्राइब कर लें ताकि आपको आने वाले वीडियोस के नोटिफिकेशन मिलते रहें। तो बच्चों शुरू करते हैं। सबसे पहले देखते हैं बच्चों शब्द अर्थ। पहला शब्द है रंगाई। रंगाई का अर्थ होता है कपड़े रंगने की दुकान। दूसरा शब्द है ईर्ष्या। ईर्ष्या का अर्थ होता है जलन। नेक्स्ट है महसूस। महसूस का अर्थ होता है अनुभव। नेक्स्ट है बुलंद आवाज। बुलंद आवाज का अर्थ होता है तेज आवाज। नेक्स्ट है तारीफ। तारीफ का अर्थ होता है प्रशंसा। नेक्स्ट है मंसूबा। मंसूबा का अर्थ होता है इरादा। अब देखते हैं क्वेश्चन नंबर वन, सेठ ने किस रंग में कपड़ा रंगने को कहा? आंसर है सेठ ने अवंती को ऐसे रंग में कपड़ा रंगने को कहा जिसमें कोई रंग ना हो, क्योंकि वह कपड़ा रंगवाने नहीं उसे परेशान करने आया था। अगला क्वेश्चन है, अवंती ने कपड़ा अलमारी में बंद कर दिया क्यों? आंसर है अवंती को सेठ का इरादा समझ में आ गया, इसलिए उसने कपड़े को अलमारी में बंद करके रख दिया। अगला क्वेश्चन है, सेठ कपड़ा लेने किस दिन आया होगा? आंसर है सेठ समझ गया कि अवंती को उसकी चाल पता चल गई है, इसलिए वह कपड़ा लेने नहीं आया होगा। अगला क्वेश्चन है, नीचे के वाक्यों में कुछ हरी भरी सब्जियों के नाम छुपे हैं, ढूंढो तो जरा। अब बच्चों इधर उत्तर है, अब भागो भी बारिश होने लगी है। तो बच्चों इसमें कौन सा नाम है? गोभी। तो कौन सी सब्जी है? गोभी की। नेक्स्ट है, मामू लीला मौसी कहाँ है? तो इसमें कौन सी सब्जी है? मूली। तो यहाँ पर लिखेंगे मूली। नेक्स्ट है, शीला के पास बैग नहीं है। तो बैग नहीं में कौन सी सब्जी है? बैंगन। तो यहाँ पर क्या लिखेंगे? बैंगन। नेक्स्ट है, रानी बोली हमसे मत बोलो। तो बच्चों यहाँ पर कौन सी सब्जी है? सेम। तो यहाँ पर क्या लिखेंगे? सेम। नेक्स्ट है, गोपाल कबूतर उड़ा दो। तो बच्चों यहाँ पर कौन सी सब्जी है? पालक। तो यहाँ पर क्या लिखेंगे? पालक। अगला क्वेश्चन है, आफंती के बारे में कुछ वाक्य लिखो। तुम उसके कपड़ों, शकल सूरत, पालतू पशु, बुद्धि आदि के बारे में बता सकती हो। आंसर है, आफंती लंबा चोगा पहनता था, चेहरे पर दाढ़ी मूछें और सिर पर टोपी थी। उसने गधा पाल रखा था। वह बड़ा बुद्धिमान था, वह बुद्धि को ताकत से बड़ा मानता था। अगला क्वेश्चन है, कभी-कभी हम अपनी बात करते हुए ऐसे शब्द भी बोल देते हैं जिनकी कोई ज़रूरत नहीं होती। इसी तरह इन वाक्यों में कुछ शब्द फालतू हैं, उन्हें ढूंढकर अलग करो। आंसर है बच्चों, बाजार से हरा धनिया पत्ती भी ले आना। तो बच्चों इसमें कौन सा शब्द एक्स्ट्रा है? पत्ती। एक पीला पका पपीता काट लो। तो बच्चों यहाँ पर ये जो पीला है ये एक्स्ट्रा शब्द है। नेक्स्ट है, अरे रस में इतनी सारी ठंडी बर्फ़ क्यों डाल दी? तो इसमें बच्चों बर्फ़ जो होती है वो ऑलरेडी ठंडी होती है, यहाँ पर ये जो ठंडी शब्द है ये एक्स्ट्रा है। नेक्स्ट है, जेबा बगीचे से दो ताजे नींबू तोड़ लो। तो बच्चों यहाँ पर तोड़ने का मतलब पहले ही है कि हम पेड़ से तोड़ रहे हैं, तो यहाँ पर जो ताजे शब्द है वो एक्स्ट्रा है। नेक्स्ट है बेकार की फालतू बात मत करो। तो बच्चों बेकार की और फालतू का एक ही मतलब होता है, तो यहाँ पर जो है फालतू जो शब्द है वो एक्स्ट्रा है। बच्चों यदि आपको ये वीडियो अच्छी लगी हो तो लाइक शेयर करना ना भूलें और यदि आप इस चैनल पर नए हैं तो प्लीज़ चैनल को सब्सक्राइब करें। Thank you.